ऑलराइट गाइज, ये रही मेरी आई डिस्कस वेबसाइट जिसमें कि हमने एक फोरम बनाया था और उसी के साथ साथ मैंने इसको विजुअल स्टूडियो कोड में खोल लिया है। और यहाँ पर ये रही मेरी PHP की वो सीरीज़ जो कि आप लोगों को करना है एक्सेस। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखा है और अगर नहीं भी दे रखा है यार तो चैनल में जाकर आप लोग ज़रूर एक्सेस कर लें। ये बात मैं इसलिए आप लोगों को बोल रहा हूँ क्योंकि ये playlist अगर आप लोगों ने एक्सेस नहीं करी तो स्टेप बाय स्टेप जो मेरा प्लान है वो मैं एग्जीक्यूट नहीं कर पाऊँगा आप लोगों को PHP सिखाने का। इसलिए अगर आप लोगों को ऑप्टिमल वे में, बेस्ट वे में PHP सीखनी है तो आप लोगों को ये playlist एक्सेस करनी पड़ेगी। बैक टू आई डिस्कस, मैंने XAMPP start किया अपना, अपाचे और MySQL दोनों स्टार्ट किया क्योंकि हम डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं। MySQL वहाँ पर काम आ रहा है और अपाचे मेरा वेब सर्वर का काम कर रहा है जो कि लोकल होस्ट स्लैश फोरम पर इस वेबसाइट को सर्व कर रहा है। अभी हुआ क्या यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर welcome Harry लिख कर आ रहा है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को अगर अपना डेटाबेस दिखाऊँ तो एक मिनट ये लोड हो जाए थोड़ा PHP mind में, I don't know इतना टाइम क्यों ले रहा है लोड होने में, बट यहाँ पर हम जाएंगे अपने आई डिस्कस वाले डेटाबेस के अंदर और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कैटेगरीज, कमेंट्स, थ्रेड्स और यूज़र्स। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। मैं यहाँ पर यूज़र्स में आऊँ तो वो यूज़र्स जो कि मैंने बनाए हुए हैं वो यहाँ पर दिख रहे हैं और यहाँ पर हम लोगों ने जो पासवर्ड है उसका हैश स्टोर किया है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम लोग आ, कुछ डायरेक्टली कुछ भी डाल दे रहे हैं पासवर्ड और हमारा अगर जो डेटाबेस है वो चोरी भी हो जाता है तब भी हम अपने यूज़र्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। मैंने एक test at the rate test dot com के नाम से एक ईमेल बनाया और उसका पासवर्ड टेस्ट ही रखा है। तो लॉगिन मैं करूँगा जल्दी से उससे, तो test at the rate of test dot com और टेस्ट से मैंने यहाँ पर जल्दी से लॉगिन किया और चीज़ें मुझे बिल्कुल सही दिख रही हैं यहाँ पर। लेकिन एक बात अच्छी नहीं लगी मुझे कि जब मैंने लॉग आउट किया था, जब मैं इस वेबसाइट पर पहली बार आया था लॉग आउट होके, तो हुआ क्या था, यहाँ पर काला काला कुछ दिख रहा था, उसको ठीक करेंगे। लेकिन हमने अभी Logout Functionality नहीं बनाई है। तो Logout Functionality बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, एक लॉगआउट पेज बनाऊँगा और उस लॉगआउट पेज के अंदर मैं क्या करूँगा, वही करूँगा जो कि मैंने पहले आप लोगों को लॉगआउट में करवाया है। तो मैं बिल्कुल ज़्यादा टाइम वहाँ पे ना लेते हुए logout dot P H P यहाँ पर बना लूँगा। ठीक है, और यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से PHP लिखूँगा, logging you out please wait. मैं कुछ इस तरह से लिख रहा हूँ और मैंने यहाँ पर लिखा logging you out please wait और यहाँ पर ये लॉग आउट करेगा और यहाँ पर उसके बाद मैं कोड लिख दूंगा। और ये मैं क्यों लिख रहा हूँ, ताकि अगर टाइम भी लग जाए किसी यूज़र को लॉग आउट होने में तो यहाँ पर logging you out please wait कुछ इस तरह से उसको दिखे मैसेज। ऐसा ना हो कि उसको लगे कि हैंग हो गई है वेबसाइट या कुछ हो गया है। वैसे तो बहुत जल्दी हो जाती हैं चीज़ें, लेकिन तब भी हमको एज अ स्मार्ट कोडर अपनी वेबसाइट्स को कोड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने ये किया underscore logout dot P H P. अब हेडर के अंदर मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, जब भी लॉगआउट बटन दिख रहा है आपने करना क्या है, सबसे पहले तो मैं इस बटन को ए बना देता हूँ, मैं एक एंकर टैग इसको बना देता हूँ और role is equal to button कर देता हूँ। तो मैं कहूँगा role is equal to button और या फिर डायरेक्टली इसको मैं H R F is equal to लिख देता हूँ, ऐसे H R F is equal to लिख दूंगा यहाँ पर स्लैश पार्शियल्स या फिर पार्शियल स्लैश और उसके बाद underscore logout dot P H P और इस तरह से करने के बाद मैं सेव कर रहा हूँ इसको और role is equal to button भी मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा। अगर मैं भी इसको यहाँ पर सिर्फ सेव करके इस तरह से रिलोड करूँ और इस पर लॉग आउट करूँ तो यहाँ पर ये लॉन्च हो जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो लॉग आउट बटन मैंने बिल्कुल सही से अभी नहीं कोड किया है, तो मुझे इसको ठीक करना पड़ेगा लॉग आउट बटन को। क्या प्रॉब्लम क्या आ रही है लॉग आउट में? ओके, तो मैंने यहाँ पर ये डेटा टॉगल लगा रखा है, इसको मुझे हटाना पड़ेगा सबसे पहले। ये करने के बाद अभी मैं इसको रिलोड करूँ और वापस से लॉग आउट करूँ तो हाँ अभी यहाँ पर ये चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इतने से मेरा काम हो जाएगा और ये मेरा A H ref is equal to ये और क्लास बी टी एन ये बिल्कुल सही है। I think it's all good, मुझे और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सेव किया तो यहाँ पर काम हो चुका है सब। और अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि मेरी जो लॉगआउट की स्क्रिप्ट है उसको यहाँ पर लिखूंगा। तो बेसिकली मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा, सेशन को स्टार्ट करूँगा, जो कि मैं एज ऑलवेज कर ही रहा हूँ। और सेशन को स्टार्ट करने के बाद मैं क्या करूँगा, सारे के सारे वेरिएबल्स को उड़ा दूंगा। तो मैं सेशन को कर दूंगा डिस्ट्रॉय, तो मैं सेशन को कर दूंगा डिस्ट्रॉय और मेरा जो है काम हो जाना चाहिए इतना करके। और हाँ, सेशन को डिस्ट्रॉय करने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पर हेडर और उसके बाद मैं लिखूँगा यहाँ पर लोकेशन। बेसिकली मैं एक रीडायरेक्ट मारूंगा। अभी मैं एक काम करता हूँ, उसको कमेंट आउट करके देखता हूँ कि मेरा सेशन डिस्ट्रॉय हो रहा है लॉग आउट करके या नहीं हो रहा है। तो अगर मैं ये करूँ और रिलोड करूँ तो हाँ मैं लॉग आउट हो जा रहा हूँ। फिर वापस से मैं अगर यहाँ पर लिखूँ test at the rate of test dot com और यहाँ पर मैं टेस्ट लिख के सबमिट करूँ तो मैं लॉग इन हो गया। अभी मैं इसको रिलोड करूँगा तो मैं लॉग्ड इन हूँ, लेकिन अगर मैंने एक बार लॉग आउट दबा दिया, मैं ये JavaScript वाला भी खोल लेता हूँ, यहाँ से मान लो मैंने लॉग आउट कर दिया तो यहाँ भी मैं लॉग आउट हो जाऊँगा। तो देखो यहाँ पर ये वापस से ही बता रहा है। अब चलो सेशन डिस्ट्रॉय करके हम रीडायरेक्ट तो कर ही लेंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा header location. By the way अगर आप हेडर का सिंटेक्स भूल जाते हो तो हेडर PHP मैनुअल ऐसे लिखना है, इंटरनेट आपकी मुट्ठी में और सबका जो इंटरनेट है वो तेज़ तो चलता ही है, तो बिल्कुल भी यहाँ पर परेशान मत होना। वैसे एकदम सिंपल है, लोकेशन के बाद आपको देनी है कहाँ पर आप रीडायरेक्ट करना चाहते हैं, बट मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, अगर बाय एनी चांस आप भूल जाते हो दैट्स नॉर्मल, रटना नहीं है अनटिल अनलेस आपका कल एग्जाम नहीं है। अब बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछते हैं, जब मैं बोलता हूँ कि रटना नहीं है, वो कहते हैं यार मेरा एग्जाम है, मेरी टीचर को समझाओ, वो कह रहे हैं कि रट के आना है। तो यार देखो, जब आप एकेडमिक एग्जाम दे रहे हो तब सीन थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, वहाँ पर आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है आप थोड़ा याद भी रखो। लेकिन जब आप प्रोफेशनली डेवलपमेंट कर रहे हो तब आपको रेफरेंस देखना पड़ेगा बार बार। उसका रीज़न ये है कि आप बहुत कम टाइम में बहुत सारी चीज़ें रन लर्न नहीं कर सकते और उसी के साथ साथ आप हमेशा उसको याद नहीं रख सकते। लेकिन कल एग्जाम में और आप अगर याद करते हैं उसको आज, तो वो एक ड्रिल है और मैं उसको सपोर्ट करता हूँ उस ड्रिल को जो कि कराई जाती है आपको, तो उसका एक पर्पज़ होता है। तो एग्ज़ाम अपने दें अच्छे से, मुझे वहाँ कोट बिल्कुल ना करें कि मैंने ऐसे बोला है, but at the same time जब आप प्रोफेशनल डेवलपमेंट कर रहे हैं तब आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोग के पास मैनुअल है, याद रखने की कोशिश करोगे आप बार बार तो प्रॉब्लम ही होगी। अब ये वेलकम हैरी लिखा हुआ है यहाँ पर, ये हैरी आ कहाँ से रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मैंने कोई गलती करी है ज़रूर हेडर में। ये वेलकम हैरी मैं सर्च करता हूँ ज़रा, और ये देखो वेलकम हैरी यहाँ पर छिपा हुआ है। तो ये वेलकम हैरी यहाँ पर डला हुआ है और मुझे ये नहीं चाहिए वेलकम हैरी, तो ये हटा दूंगा यहाँ से। तो लगता है मैंने इसको गलती से डाल दिया और ये यहाँ पर रह गया। और अब मैं अगर इसको रिलोड करूँ तो एकदम क्लीन यहाँ पर मेरा लॉग आउट हो गया पेज आ गया है। तो मैं लॉग इन करूँ अगर अपने अकाउंट से, बाय द वे मैं अपना एक साइन अप भी कर सकता हूँ अकाउंट का। मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ Harry at the rate of seven dot com और हैरी मान लो पासवर्ड में सिर्फ एच रखता हूँ, एच रखता हूँ और इसको मैं एच डॉट कॉम कर देता हूँ। और मैं इसको थोड़ा और सिंपल बनाने के लिए H at the rate of H dot com लिख सकता हूँ, एच एच साइन अप और H at the rate of H dot com. आप लोग कहोगे ये कैसे पासवर्ड रख रहा हूँ मैं, लेकिन ये देखो। अच्छा एक चीज़ और देख लेते हैं कि लॉगआउट मैंने किया तो रीडायरेक्ट जो मैंने डाला नहीं है अभी तक वो भी डाल लेते हैं और देखते हैं वो काम कर रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा बेसिकली मैं कहूँगा एच टी टी पी एस और यहाँ पर मैं लिखूँगा, मैं H T T P S नहीं लिखूँगा अभी क्योंकि एच टी टी पी एस आप तब लिखोगे जब आपकी वेबसाइट प्रोडक्शन में जाएगी। लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर लिखूँगा क्या, मैं लिखूँगा यहाँ पर लोकल होस्ट स्लैश फोरम, ठीक है। या फिर आप कुछ इस तरह से स्लैश भी लिख सकते हो। और यहाँ पर मैं स्लैश फोरम और अभी मैं इसको रिलोड करूँगा अगर, तो ये देखो मैं फोरम में आ गया हूँ, ठीक है। लॉगिन करूँगा अगर मान लो मैं गलत क्रेडेंशियल से लॉगिन करने की कोशिश करूँ, ये देखो हैंडल लॉगिन पे ही अटक गया। तो मैंने एक चीज़ नहीं करी यहाँ पर अभी तक, मैंने इस चीज़ को हैंडल नहीं किया हैंडल लॉगिन के अंदर। तो अगर मैं जाऊँ हैंडल लॉगिन के अंदर तो यहाँ पर हो क्या रहा है कि अगर सर्वर मेथड पोस्ट है तो हम कनेक्ट करें डेटाबेस में, हम ये चेक कर रहे हैं और उसके बाद अगर ये गलत हो जा रहा है हमारा पासवर्ड तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, इफ़ ये, तो हम यहाँ पर हेडर लोकेशन फोरम ये कर रहे हैं। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर लॉग्ड इन अगर नहीं हो पा रहे हैं तब हमें कुछ ना कुछ करना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब मैं इसको forum partial handle login dot P H P को गलत डिटेल्स दूंगा तब क्या होगा, मैं ज़रा ये देख लेता हूँ। तो देखो मान लो ये पासवर्ड वेरीफाई नहीं हो पाया तो ये इसके एल्स में जाएगा, ठीक है, इसके एल्स में जाएगा और इसके एल्स में ये अभी मैंने यहाँ पर इसका एल्स लिखा नहीं है, लेकिन अगर ये पासवर्ड वेरीफाई हो गया तो ये आपको यहाँ ले जाएगा। और अगर मान लो नंबर ऑफ़ रोज़ जो है वन नहीं है तब क्या करना चाहिए इसको, तब भी मैं यहाँ पर एक काम करूँगा, कॉपी करके इसको डाल दूंगा और यहाँ पर बेसिकली फाइनली वहीं पर ये मुझे रीडायरेक्ट कर दे, ठीक है। मान लो मैंने कंटिन्यू किया, लॉगिन नहीं हुआ, तो मैं अगर गलत डिटेल से इसको कर रहा हूँ तो यहाँ पर मान लो कोशिश कर रहा हूँ गलत डिटेल से इसको लॉगिन करने की, तो ये मुझे लॉगिन नहीं करेगा। बाय द सेम टाइम अगर मैं यहाँ पर मैं ऐसे करने की कोशिश करूँ तो बड़े आराम से मैं लॉगिन हो गया। अब आप लोग कहोगे कि यार लॉग जब लॉगिन कर रहे हैं और सक्सेसफुली लॉगिन नहीं हो रहा है, तब एक मैसेज यहाँ पर शो कर दो ना, तब वो अगर आप लोग चाहते हो तो वो भी मैंने बता रखा है ऑलरेडी। मैं बस यहाँ पर चीज़ें रिपीट नहीं करना चाहता हूँ, मैंने वो सारी फंक्शनैलिटी करा रखी है आप लोगों को। कहाँ करा रखी है मैंने आप लोगों को, ये देखो यहाँ पर लॉगिन कैसे करते हैं वहाँ पर मैंने करा रखी है। तो यहाँ पर हम लोग उसको आगे ऐड कर देंगे, बट मैं उसको प्रायोरिटी नहीं दे रहा हूँ अभी, मैं प्रायोरिटी दे रहा हूँ और फंक्शनैलिटीज़ को। तो यूज़र लॉगिन तो हो गया, लॉग आउट भी अब कर पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर Logout Functionality भी ऐड हो गई है और आप लोग मैसेज यहाँ पर फ्लैश कर सकते हो, एक वेरिएबल बना दो सक्सेसफुली लॉग्ड आउट, वहाँ से यहाँ तो पोस्ट रिक्वेस्ट भेज दो यहाँ पर और उस वेरिएबल को चेक कर लो, अगर वो है तो यहाँ पर वो अलर्ट शो करा दो, नहीं है तो मत कराओ। तो ये सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी करा दी हैं। सिमिलरली रॉन्ग लॉगिन का भी है, आप क्या कर सकते हो, पोस्ट रिक्वेस्ट मार के भेज सकते हो उसको यहाँ पर, या फिर गेट रिक्वेस्ट से ही आप भेज सकते हो क्वेश्चन मार्क लगाकर। आ, कुछ ऐसे लिख सकते हो कि login is equal to false, इस टाइप से आप लिख सकते हो। और अगर वो फॉल्स होगा लॉगिन, यहाँ पर चेक करा लो उसको, या लिख दो इनवैलिड क्रेडेंशियल्स। तो वो काम आप मैं चाहूँगा खुद ही करो। और यहाँ पर देखो अगर मैं किसी कैटेगरी में आता हूँ और स्टार्ट करना चाहता हूँ डिस्कशन, तो सबसे पहली चीज़ तो मैं यहाँ पर स्टार्ट अ डिस्कशन करने ही नहीं दूंगा किसी को जो लॉग्ड इन नहीं है। फिर आपको लॉग्ड इन होना पड़ेगा ना स्टार्ट करने के लिए डिस्कशन को। तो अगर आप लोग एक डिस्कशन स्टार्ट करना चाहते हैं तब आपको लॉग इन होना पड़ेगा, और अगर आप लोग लॉग इन हैं तभी आप लोग स्टार्ट कर पाएंगे डिस्कशन, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर आगे बनानी है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर मैं ब्राउज़ कर सकता हूँ, ब्राउज़ यहाँ पर मैं कर सकता हूँ, या फिर मे बी अगर मैं चाहूँ तो इस फोरम में एंट्री ना दूँ किसी को, तो वो मेरे फोरम की फंक्शनैलिटी पे डिपेंड करेगा। बट मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा, मैं चाहूँगा कि जितने भी लोग आना चाहें यहाँ पर इस फोरम में कमेंट वगैरह करना चाहें वो करें, खुल के करें, कोई प्रॉब्लम नहीं। बट अगर वो कुछ पोस्ट करना चाहते हैं यहाँ पे, चाहे वो एक कमेंट भी क्यों ना हो, वो एनोनिमसली नहीं कर सकते इस काम को, क्योंकि अगर ऐसा मैंने अलाउ कर दिया तो लोग आके कुछ भी लिख के जाएंगे यहाँ पर, जो कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होगी फोरम से। मैं चाहता हूँ लोग यूज़र जो है हमारा आए, साइन अप करे, साइन अप करके अपनी आइडेंटिटी मुझे दे, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन अपने बारे में बताए, फ़ोन, उसकी ईमेल आईडी, वो सारी बातें बताएं, और वो सारी बातें बताने के बाद ही उसको मैं एंट्री दूँ यहाँ पर, ठीक है। और इनफैक्ट एंट्री तो मैं वैसे ही दे दूँगा, मैं उसको यहाँ पर अलाउ करूँ कमेंट करने के लिए। तो ये जो पोस्ट का कमेंट लिख कर आ रहा है, log in to post का कमेंट यहाँ पर आ जाए, अगर मैं आ, उसको देखता हूँ कि वो लॉग्ड इन नहीं है, और अगर वो लॉग इन है तो वो पोस्ट कर सकता है, और जैसे ही वो पोस्ट करे एनोनिमस यूज़र की जगह उसका यहाँ पे यूज़र नेम आ जाए लिख कर, ठीक है। तो मैं उसका यूज़र नेम भी फैच कर पाऊँ एक बार उसने कमेंट जो है डाल दिया तो। तो ये सारी चीज़ें करेंगे इस playlist के अंदर। मैं भी इस पॉइंट पर चाहता हूँ आप लोगों से कि आप इस playlist को एक्सेस कर लें अगर आप लोगों ने ऑलरेडी नहीं करी है playlist एक्सेस तो। और इस वीडियो में हमने अभी Logout Functionality को बहुत अच्छे से बना लिया है, और उसी के साथ साथ यहाँ पर और जो फंक्शनैलिटीज़ हैं जैसे कॉन्टैक्ट फॉर्म वगैरह है, वो मैं अभी प्रायोरिटाइज़ नहीं कर रहा हूँ। हालांकि मैं बनाने को तो बनाने में टाइम नहीं लगेगा बिल्कुल भी, बट प्रायोरिटाइज़ मैं उन चीज़ों को कर रहा हूँ जो कि मुझे लगता है कि इस फोरम वेबसाइट के लिए नई हैं, ठीक है। तो नई चीज़ों को ज़्यादा और जो चीज़ें ऑलरेडी हम कर चुके हैं उसको हम कम प्रायोरिटाइज़ कर रहे हैं, ठीक है। सो आई होप कि ये वीडियो पसंद आया होगा आप लोगों को। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी करते रहें और playlist कैसी लग रही है ये भी मुझे बताते रहें कमेंट में। अभी के लिए गाइज इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, playlist ज़रूर एक्सेस कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.